Welcome champs to your own YouTube channel First Flight. आज हम करेंगे BA 1st year Hindi का sampreshan aur Sanchar के अंतर्गत sampreshan ke vividh aayam. दोस्तों अगर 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 इस टॉपिक पे कोई क्वेश्चन आता है कि संप्रेषण के आयामों की चर्चा कीजिए, या पर्टिकुलर कोई एक आयाम पूछ देता है कि व्यावसायिक मतलब कि आर्थिक आयाम या सामाजिक आयाम या तकनीकी आयामों पे चर्चा कीजिए, तो आप कैसे अटैम्प्ट करेंगे वो मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले जब भी ये क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आप संप्रेषण का अर्थ बताइएगा। तो संप्रेषण का अर्थ बताते हुए आप बताइएगा कि संप्रेषण के लिए अंग्रेजी भाषा में कम्युनिकेशन शब्द का प्रयोग किया जाता है और उसकी उत्पत्ति किससे हुई है, तो कम्युनिट से हुई है, जिसका अर्थ क्या होता है, तो किसी विचार या सूचनाओं को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक इस प्रकार पहुंचाना कि उसे अच्छे से समझ में आ जाए। उसके बाद आप विभिन्न विचारकों के अनुसार संप्रेषण की परिभाषा दे दीजिएगा, जैसे ब्राउन बहुत इंपॉर्टेंट है और एलन के अनुसार। तो ब्राउन क्या कहते हैं, संप्रेषण विचारों एवं भावनाओं को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को स्थानांतरित करने की प्रक्रिया है। इसका उद्देश्य क्या है, तो सूचना पाने वाले व्यक्ति में समझ जागृत करना है। एलन कहते हैं कि संप्रेषण उन बातों का योग है जो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के मस्तिष्क में समझ उत्पन्न करने की दृष्टि से करता है। और उसके बाद आप आयाम स्टार्ट कीजिएगा, जो भी आयाम पूछे, अगर दो से ज़्यादा पूछते तो वेल एंड गुड है, और अगर एक पूछे तो भी आप अटेम्प्ट कर दीजिएगा उसको। तो सबसे पहले हम व्यावसायिक संप्रेषण करते हैं, यानी व्यावसायिक पक्ष या आयाम बोल दीजिए। तो उसमें क्या करना है, आयाम का मतलब होता है कि जो हमारा संप्रेषण है उसके डायमेंशंस कितने हैं, मतलब उसका फैलाव कितना है, तो व्यवसाय पे उसका क्या प्रभाव पड़ता है, अल्टीमेट क्या उसका मतलब योगदान है संप्रेषण का व्यवसाय के अंतर्गत। उसके बाद समाज में क्या उसका योगदान है और तकनीकी में क्या उसका योगदान है, तकनीकी मतलब कैसे प्रभावित करता है तकनीक हमारे संप्रेषण को। तो सबसे पहला व्यावसायिक में क्या लिखिएगा, तो व्यावसायिक में लिख सकते हैं कि व्यवसाय करने में संप्रेषण की अत्यधिक आवश्यकता होती है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति तब तक व्यवसाय नहीं कर सकता, मतलब कोई भी जॉब नहीं कर सकता जब तक कि उसके पास व्यवसाय से संबंधित सूचना के आदान प्रदान ना हो, मतलब कि उसके पास नॉलेज या जानकारी ना हो। यदि किसी व्यक्ति को रुपए देकर, अगर आप एग्जाम्पल में दे सकते हैं कि यदि हम किसी व्यक्ति को रुपए देकर ताले में बंद कर दे या बिठा दे कहीं और, तो वो व्यवसाय नहीं कर सकता है। ठीक उसी प्रकार व्यवसाय में संप्रेषण के मुख्य उद्देश्य उत्पाद निर्माण, सेवा प्रदान करना या वितरण करना, ये सारी चीज़ें शामिल है जो संप्रेषण के बिना संभव नहीं है। उसके बाद आप ये भी लिख सकते हैं कि संप्रेषण की महत्ता व्यवसाय में क्यों आवश्यक है, मतलब कहाँ तक प्रभावित करता है व्यवसाय को संप्रेषण। तो फर्स्ट पॉइंट आप लिख सकते हैं कि सूचना का आदान प्रदान करता है। बिना सूचना के आदान प्रदान के क्या व्यवसाय हो सकता है, इम्पॉसिबल है। तो संप्रेषण का प्रयोग इसलिए किया जाता है ताकि व्यवसाय से संबंधित समस्त सूचनाओं का आदान प्रदान किया जा सके। इसके माध्यम से क्रय विक्रय, ग्राहक तथा अन्य पक्षों के विषय में सभी प्रकार की सूचनाएं प्राप्त की जा सकती है।
कि आ, मतलब कि कितने कैसे बेचे, किसी चीज़ को कैसे खरीदे, कैसे ग्राहक को, कस्टमर को अच्छी चीज़ें दे, तो ये हमारा हो जाता है सूचना का आदान प्रदान के अंतर्गत। उसके बाद कार्यवाही, तो इसमें आप लिखिएगा कि संप्रेषण इस उद्देश्य से किया जाता है कि निश्चित किए गए लक्ष्यों के बारे में क्या कार्यवाही हो रही है। मान लीजिए कि आप एक गोल सेट करते हैं तो उसके लिए आप क्या एक्शन ले रहे हैं, तो वही है कि जो एक व्यवसाय करने वाला व्यक्ति होता है वो क्या करता है, एक गोल सेट करता है कि मुझे इतना अर्न करना है, और उसके बाद क्या करता है कि उसको कैसे फंक्शन में लाना है, कैसे एक्शन करना है उसके लिए, तो आप कार्यवाही में लिख सकते हैं ये। इसका पता लग सके कि कोई काम कैसे चल रहा है, तो ये कार्यवाही के अंतर्गत आता है। इसी कारण प्रबंधक समय समय पर अनेक प्रकार के वितरण मंगवाते हैं, विवरण मंगवाते हैं। जैसे वो ये सुनिश्चित करते हैं, जैसे होता है ना कि इसका ये मुझे पूरा मतलब कि इसके बारे में पूरी जानकारी चाहिए, तो इससे वो देखते हैं कि काम कैसे हो रहा है, कैसे हम हमें आगे बढ़ाना है, तो ये कार्यवाही के अंतर्गत आ जाएगा। उसके बाद हम थर्ड करते हैं निष्पादन। निष्पादन क्या होता है, तो संप्रेषण के माध्यम से वास्तव में किए गए कार्य की प्रगति का मूल्यांकन किया जा सकता है। जैसे मान लीजिए कि आपने एक टाइम टेबल सेट किया, अब आप देखते हैं कि मेरा मतलब आउटपुट क्या आ रहा है, तो ऐसे ही व्यवसाय करने वाले व्यक्ति भी देखते हैं कि जैसे उन्होंने कोई काम किया है, कोई प्लांट लगाया है उन्होंने, तो कैसे उसका रिजल्ट क्या आ रहा है, उसमें लॉस हो रहा है या प्रॉफिट हो रहा है, तो यही देखते हैं। यदि कोई कमी हो तो उसे सुधारते हैं। वो वो देखते हैं पहले कि काम का रिजल्ट कैसा है, और अगर उसमें कोई कमी लगता है तो वो उसको सुधारते हैं और दोबारा से उसको शुरू करते हैं। उसके बाद बाद हम समन्वय करते हैं। समन्वय तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है व्यवसाय में, क्योंकि सभी व्यवसायिक क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने के लिए यह आवश्यक है कि विभिन्न विभागों, विभिन्न अनुभागों में क्या होना चाहिए, तो समन्वय होना चाहिए, तालमेल होना चाहिए। इसके बिना व्यवसाय अधूरा है। इस कार्य के लिए संप्रेषण का ही सहारा लिया जाता है। अगर संप्रेषण प्रभावी है तो क्या होता है कि हमारा जो भी हम वर्क करते हैं वो हमारा अच्छे से रन अप हो पाता है, और अगर हमारा संप्रेषण अच्छा नहीं है, कन्वर्सेशन अच्छा नहीं है, तो वो डिस्कनेक्ट हो जाता है। उसके बाद हम करेंगे प्रबंध का आधार। प्रबंध का आधार क्या होता है कि किसी भी व्यावसायिक संगठन में प्रबंध एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा लोगों से कार्य कराया जाता है। मतलब कि टाइम टेबल पूरा फ्रेम कर लिया और उसको अब कैसे करना है, कैसे लागू करना है। प्रबंध के मुख्य कार्य क्या है, नियोजन, यानी कि योजना बनाना। मतलब हम कोई काम करते हैं ना, जैसे आपका एग्जाम है तो आपने क्या किया होगा कि मुझे ये टॉपिक करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर ये टॉपिक करना है जो कम इंपॉर्टेंट है, तो वैसे योजना बना लेते हैं हम किसी काम को करने से पहले, तो हम प्रबंध में ये करते हैं। दूसरा संगठन बनाना, जैसे व्यवसाय में क्या होता है कि लोगों को एकत्रित किया जाता है कि कौन सा व्यक्ति किस काम में कुशल है, तो वो संगठन बना लेते हैं। मानवीय संसाधनों को जुटाना जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और इन सभी कार्यों के लिए सूचना का आदान प्रदान बहुत आवश्यक है। उसके बाद नेक्स्ट है अभिप्रेरणा। अभिप्रेरणा होता है कर्मचारियों को काम करने के लिए प्रोत्साहित करना। अगर हम किसी को बूस्टअप नहीं करेंगे। मान लीजिए कि कोई डिमोटिवेट हो जाता है, कोई व्यवसाय में कोई हमारा वर्कर डिमोटिवेट हो जाता है, तो उनको कैसे मोटिवेट रखना है वो हम अभिप्रेरणा देते हैं उनको, उन्हें सभी प्रकार की आवश्यक जानकारी देते हैं कि क्या उनके लिए सही है क्या गलत है, तभी तो हमारा क्या होगा, वर्क ग्रो करेगा। तो यही होता है। उसके बाद हम करते हैं सामाजिक पक्ष क्या है, सामाजिक संप्रेषण कह दीजिए या सामाजिक आयाम या सामाजिक पक्ष। तो इसमें हम पढ़ेंगे कि मनुष्य समाज में अपने संबंधों को बनाए रखने के लिए संप्रेषण करता है और समाज का सदस्य बना रहता है। सामाजिक प्राणी हो, होने के नाते वह अपने परिवार, मित्रों, धार्मिक संस्थाओं तथा अनेक दूसरे समूहों से संप्रेषण करता है। समाज के माध्यम से एक पीढ़ी के विचार दूसरे पीढ़ी तक क्या होते हैं, स्थानांतरित होते हैं। सामाजिक संप्रेषण कई सामाजिक परिवेशों में पाया जाता है। जैसे आप देखते हैं कि सामाजिक संप्रेषण कहाँ कहाँ होता है, तो आप, आप क्लासरूम में बैठते हैं तो वहाँ भी सामाजिक संप्रेषण होता है, कमेटी हॉल में कोई कमेटी है वहाँ भी सामाजिक संप्रेषण होता है, और कोई बैठक है, कोई गोष्ठी है या सभा है तो वहाँ भी क्या होता है, सामाजिक संप्रेषण होता है। सामाजिक संप्रेषण कितना बेहतर होगा वो किस पे डिपेंड करता है, फीडबैक कैसा होगा वो भी किस पे डिपेंड करता है, तो यह समूह के प्रधान यानी कि लीडर में, लीडर पे डिपेंड करता है और उसके सदस्यों के परस्पर संबंधों पर निर्भर करता है। अगर लीडरशिप क्वालिटी अच्छी है तो क्या होगा, सामाजिक संबंध हमारा अच्छा होगा। समूह का प्रधान सामाजिक संप्रेषण कौशल में जितना अधिक निपुण होगा, संचार उतनी ही क्या होगी, प्रभावशाली होगी। उसके बाद हम करते हैं सामाजिक संप्रेषण की कुछ विशेषताएं हैं। तो क्या क्या है, तो सद-, फर्स्ट है हमारा सदस्यों के बीच समान रूप से विचारों भावनाओं का आदान प्रदान होता है, ये विशेषता है। दूसरा क्या है, संचारक और प्रापक यानी जो संचारित करता है संचार को और जो प्राप्त करता है उसके मध्य निकटता स्थापित होती है, मतलब कि उसमें जो दूरियां है वो कम हो जाती है। तीसरा है कि विचार विमर्श के माध्यम से समस्याओं का समाधान किया जाता है, सभी बैठकर विचार वार्तालाप करते हैं और उसके बाद किसी भी समस्याओं पर क्या करते हैं, समाधान पा लेते हैं। उसके बाद फीडबैक क्या होता है, फीडबैक समय समय पर सदस्यों से प्राप्त होते रहते हैं। सामाजिक संप्रेषण में होता है कि जैसे हमने कुछ मतलब कि, अ, कुछ भी हमने बात कही, हमने ग्रुप को बात कही तो फीडबैक क्या मिला, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि फीडबैक देना बहुत ज़रूरी है। तो आप लोग भी फीडबैक मुझे दीजिएगा कि, अ, आपको कंटेंट कैसा लगता है और आपको किस सब्जेक्ट पे वीडियो चाहिए, तो, अ, मैं भी बूस्टअप हो जाऊंगी और उसी तरीके से वीडियो बनाऊंगी। तो, अ, फिफ्थ आप लिख सकते हैं इसमें कि समस्या के मूल उद्देश्यों के अनुरूप संदेश संप्रेषित किया जाता है। कि मान लीजिए कि आपने बोला कि दीदी या मैम जो भी आप बोलते हैं बोल सकते हैं, तो आपने बोला कि मुझे इस टॉपिक पे, आ, वीडियो चाहिए तो मैंने बनाया, तो क्या हुआ, समस्या के मूल उद्देश्य आप, आपको क्या चाहिए था, वीडियो चाहिए था, तो मैंने उसी अनुरूप बनाया। तो ऐसे ही किया जाता है कि समाज में जो भी प्रॉब्लम होती है तो उसको कैसे हमें निपटारा उसका करना है, ये भी हमें संप्रेषण के माध्यम से ही में ही देखने को मिलता है। उसके बाद मैंने तकनीकी पक्ष थोड़ा सा चर्चा की है यहाँ पे। तो तकनीकी पक्ष अगर आ जाता है, पर्टिकुलर आएगा तो तो आप थोड़ा सा अच्छे से एक्सप्लेन कर दीजिएगा, अपने लैंग्वेज में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है वैसे। और अगर साथ में आए तो आप लिख सकते हैं कि तकनीकी पक्ष में क्या है, तो तकनीकी पक्ष संप्रेषण के अत्यधिक महत्वपूर्ण आयाम है, जिसके बिना संप्रेषण पूर्ण होना असंभव है। अगर कोई माध्यम नहीं होगा, मान लीजिए कि रेडियो नहीं है, टेलीविज़न नहीं है, न्यूज़पेपर नहीं है, तो क्या संप्रेषण हो सकता है? बहुत बड़े ग्रुप में करना असंभव है ये। तो संप्रेषण की दृष्टि से व्यवधान दो तरह के हो सकते हैं। आप दो व्यवधानों की चर्चा कर दीजिएगा कि प्रथम क्या हो सकता है कि हमारी शारीरिक अक्षमता, मतलब हमारे अंदर कोई त्रुटि हो सकती है, जैसे हम किसी शब्द को अच्छे से एक्सप्रेस नहीं कर पाते या कोई हमने ऐसा वर्ड बोल दिया जिसका अर्थ हमें खुद भी नहीं पता है, तो इस तरीके से हम शारीरिक अक्षमता के अंदर इसको रखते हैं। उसके बाद दूसरा मशीनी स्तर पे होता है कि जैसे हमारे पास कोई गैजेट है या कोई डिवाइस है तो वो अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, तो क्या होगा, संप्रेषण अच्छे से नहीं हो पाएगा। और आपको पता है कि संप्रेषण प्रभावी होना बहुत ज़्यादा अधिक है, आवश्यक है। क्यों? क्योंकि संप्रेषण अगर अच्छे से नहीं होगा तो क्या होगा कि कोई भी काम अच्छे से रनअप नहीं कर पाएगा। तो तकनीकी में त्रुटि होने के कारण हमारी आवाज़, टोन और लहजा बदल जाता है और ऐसी स्थिति में क्या हो जाता है, अर्थ का अनर्थ, मतलब कि वक्ता कुछ और कहना चाहता है और प्रापक ने कुछ और ही सुन लिया, श्रोता ने कुछ और ही सुन लिया, तो क्या हो जाएगा कि जाना था आपको दिल्ली और चले गए मुंबई, मुंबई, तो कुछ ऐसी बातें हो जाती है। तो इसी के साथ आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। और तकनीकी पक्ष में आप ये भी लिख सकते हैं कि अगर तकनीकी पक्ष अच्छा नहीं होगा तो क्या नकारात्मक प्रभाव होंगे, और अगर तकनीकी पक्ष अच्छा हुआ तो क्या सकारात्मक प्रभाव होंगे। तो इसमें लिख सकते हैं कि तकनीकी पक्ष अच्छा होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगर तकनीकी पक्ष अच्छा नहीं होगा तो संप्रेषण अच्छे से नहीं हो पाएगा और हमारा जो कार्य है वो शीघ्र अतिशीघ्र पूर्ण नहीं हो पाएगा, अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। तो ये सारे पॉइंट आप एक्सप्लेन कर सकते हैं अपने वर्ड में। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। और ऑल द वेरी बेस्ट दोस्तों आज के एग्ज़ाम के लिए, और अच्छे से पढ़ के जाइएगा और डैम श्योर कि सारे इक्वेशंस आप अटेम्प्ट कर लेंगे। अगर कोई ऐसा ट्विस्ट करके आ जाता है तो ध्यान से पढ़ना है और देन अटेम्प्ट करना है। तो थैंक यू सो मच दोस्तों आपका कीमती समय देने के लिए।